प्राधियों का तंडव दिन दहाडे देखने को मिला और अतना ही नहीं इस वर्चस्व की लड़ाई में मुख्या पती ने दो लोगों को मौत के घाट उतार दिया दरसल गोली तो तीन लोगों को लगी थी लेकिन जिसमें से दो लोग की मौके पर मौत हो गई और एक व्यक्ती गंभी रूप से घायल है जिसका इलाज मुंगेर के अस्पताल में जारी है इसमें पूरे अलाके में संसनी का मोहौल है और इस वर्चस्व की लड़ाई में क्या कुछ हुआ क्या है ये पूरा मामला जानते हैं दरसल मुंगेर में वर्चस्व की लड़ाई में दो लोगों की हत्या कर दी गई मुख्यापती की फाइरिंग में तीन लोगों को गोली लगी जिसमें दो की जान चली गई और एक घायल है बताय जा रहा है कि मुख्यापती ने खुद फोन लगा कर बुलाया था इसके बाद दोनों पक्षों में बस टैंट के ठेके को लेका लड़ाई हो गई फिर आरोपी ने फाइरिंग शुरू कर दी घटना बरियारपुर थाना च्छेत्र की है वारदात के बाद पुलस सतर्क है मुंगेर सदर अस्पताल में बड़ी संक्या में पुलस बल की तैनाती की गई है मरने वाले की पैचान बरियारपुर थाना च्छेत्र के 81 टोला निवासी पंकज मंडल जिसके उम्र 35 साल बताय जा रही है कि रूप में हुई है जिसके मौत मौकी पर ही हो गई वही गांधिपुर निवासी रेंजन कुमार सिंग की सदर अस्पताल में इलाज के दौरान मौत हो गई गायल व्यक्ती का नाम बुगट चौधरी बताय जा रहा है जिसके उम्र लगबक 40 साल है गायल का इलाज नीजी क्लीनिक में चल रहा है बताते चले कि बस्टेंट के ठेके को लेकर थाने में सिर्फ सोगज की दूरी पर गोली बारी की घटना को अंजाम दिया गया कचारी टोला निवासी शिवदानी मंडल के बेटे पंकज मंडल को फोन कर बरियारपूर बस्टेंट के पास बुलाये गया पंकज मंडल रंजन कुमार के साथ मोटर साइकल से बस्टेंट के पास पहुचा इस बीच चार बाइक पर तीन-तीन लोग सवार होकर वहाँ पहुचे हुए थे दोनों के बीच कहा सुनी हुई सिदौनान अपराधियों ने पहले पंकज मंडल को गोली मारी इसके बाद रंजन कुमार भागने लगा तो अपराधियों ने उसे ख़देड कर गोली मार दी सानिय लोगों का रोप है कि दूलो मंजल ने फोन कर पंकज मंडल को बुलाया था इसके बाद अपराधियों ने गोली बारी कियो और घटना को अंजाम दिया परिजन ने बताया कि दूलो मंजल को गोली चलाती देखा गया है दूलो मंजल बरियारपूर थाना चेत्र के पढ़िया पंचायत के वरतमान मुखिया सरीता देवी का पती है गोर तलब है कि पंकज मंजल कोलकाता पुलस में नौकरी करता था पंकज के खिलाफ बरियारपूर थाने में कई मामले दज्ज है असलिए उसे नौकरी से निकाल दिया गया था इसके बाद पंकज घर पर ही रहता था वही रंजन कुमार सी आर पी एफ की नौकरी छोड़कर घर पर रहता था रंजन कुमार का एक भाई बिहार पुलस में है घटना के बाद सदर डियस्पी राजेश कुमार मौके पर पहुचे स्थी को तनाफपून देखते हुए सदर अस्पताल में बड़ी संक्या में पुलस बलकी तैनाती की गई कई थानों के पुलस कैंप कर रही है पुलस ने डियम के आदेश पर दोनों शवो का पोस्ट माटम कराकर परजन को सौप दिया है दर घटना के बाद मरने वाले के परजनों का रो रो कर बुरा हाल हुआ पड़ा है कोतवाली थाना देक्ष दिरेंगर पांजे ने बताया कि गोली बारी में दो लोगों की मौत हुई है अपराधियों की गिरफतारी को लेकर छापे मारी लगातार जारी है बिहार में लगातार अपराधे घटनाई बढ़ती ही जा रही है जहां एक तरफ पुलिस आक्षिन मोड में नजर आती है तो वहीं दूसरी तरफ इस तरह की अपराधे घटनाऊ से सरकार और प्रसे अक्षिन पर कई तरह की आरोप लगते हैं और कुछ ऐसा ही मुंगेर के बर्यारपूर में हुआ जहां थाने से मैं सो गज की दूरी पर इतनी बड़ी घटना को दिन दहाडे बस टैंट पर अंजराम दिया गया है फुला के लिए इस बड़ी अबजेच में अतना ही नमस्का